संगठन ने किया गेस्ट टीचरों की भर्ती का विरोध। तो माध्यमिक अतिथि शिक्षक संघ ने 1200 पदों पर गेस्ट टीचरों की भर्ती का विरोध किया है। संगठन का कहना है कि स्थायी शिक्षकों की भर्ती एवं पदोन्नति से कई गेस्ट टीचर प्रभावित हुए हैं। सरकार उन शिक्षकों को बहाल किए बिना नए गेस्ट टीचरों की भर्ती कर रही है। संगठन के प्रदेश अध्यक्ष आशीष जोशी ने कहा कि प्रदेश में गेस्ट टीचरों की नई भर्ती शुरू करने से पहले सरकार गेस्ट टीचरों के सुरक्षित भविष्य के लिए शासनादेश जारी करे। इसके अलावा हटाए गए गेस्ट टीचरों को बहाल किया जाए। उपलब्धियों के खाते में दर्ज योजना का अता पता नहीं। तो प्रदेश में प्रदेश सरकार गेस्ट टीचरों की गृह जनपद में तैनाती और पदों को खाली न मानने के फैसले को सरकार ने अपनी उपलब्धियों के खाते में दर्ज करके प्रचारित किया। हैरानी की बात यह है कि अब इस योजना का ही कुछ अता पता नहीं है। विभागीय मंत्री अरविंद पांडे भी कहते हैं कि गेस्ट टीचरों के मसले पर कैबिनेट में मानदेय पंद्रह हज़ार रुपये से बढ़ाकर पच्चीस हज़ार रुपये किए जाने का एकमात्र प्रस्ताव आया। उनके पदों को खाली न माने जाने एवं उनकी गृह जिलों में तैनाती का कोई प्रस्ताव नहीं है। जनपद में 45 राजकीय प्राथमिक स्कूलों में दूर होगा शिक्षकों का टोटा। तो आखिरकार दो साल बाद अभ्यर्थियों को दीपावली पर्व पर नियुक्ति का तोहफा दे ही दिया गया। अब स्कूलों में शिक्षकों का टोटा भी कम हो जाएगा। शिक्षा विभाग की ओर से वित्तीय वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में राजकीय प्राथमिक विद्यालय में रिक्त चल रहे शिक्षकों के सत्तर पदों को भरने के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू की गई थी। भर्ती प्रक्रिया को लेकर के बार बार विवाद खड़े होते रहे, जिसमें कुछ अभ्यर्थियों की ओर से जहाँ कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया गया, वहीं कोरोना संक्रमण के चलते भी भर्ती प्रक्रिया बाधित हुई। इस कारण दो साल से भर्ती प्रक्रिया लटकी हुई पड़ी थी, जबकि कई विद्यालयों में शिक्षकों की कमी बनी थी। इससे पठन पाठन प्रभावित हो रहा था। कई स्कूल एकल शिक्षक के भरोसे चल रहे थे। शिक्षक के अवकाश पर चले जाने से स्कूल में ताला लटक जाता था। अब कोर्ट में कोर्ट से विवाद खत्म होने के बाद मेरिट लिस्ट के आधार पर चयनित सत्तर अध्यापकों में से पैंतालीस को सभी प्रक्रिया पूरी करने के बाद जनपद के विभिन्न राजकीय प्राथमिक विद्यालयों में नियुक्ति करने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। काउंसलिंग में नहीं पहुँचे 25 अभ्यर्थी तो 70 पदों के लिए जारी हुई मेरिट लिस्ट में 25 अभ्यर्थी अपनी काउंसलिंग के लिए नहीं पहुँचे। शिक्षा विभाग की ओर से अब इन खाली पदों को भरने के लिए वेटिंग लिस्ट निकालने की तैयारी की जा रही है, जिसमें नियमानुसार कुल पदों के सापेक्ष 25 फीसद पदों पर प्रतीक्षा सूची जारी की जाएगी। करीब 18 और अभ्यर्थियों को शिक्षक बनने का मौका मिल सकेगा। बात करते हैं जॉब अलर्ट को लेकर के, तो कंप्यूटर ऑपरेटर सहित कई पद खाली, तो सौ पदों पर भर्ती निकली हुई है, जिसके लिए एक नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। जूनियर असिस्टेंट बनने का मौका तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान में चौरानवे पदों पर भर्ती निकली हुई है, जिसके लिए विज्ञप्ति प्रकाशन के साठ दिनों के अंदर आवेदन कर सकते हैं। प्रशासनिक सेवा के पदों पर करें आवेदन तो पाँच सौ पचपन पदों पर भर्ती निकली हुई है, जिसके लिए उन्नीस नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। प्रतिनियुक्ति के आधार पर विभिन्न रिक्तियाँ तो तीस पदों पर भर्ती निकली हुई है, जिसके लिए पैंतालीस दिन के अंदर आवेदन कर सकते हैं।